बेरी की बेर तोणने को लेकर हुआ खूनी संगर्ष एक ही परिवार के तीन लोग हुए गंबी रूप से घायल केस दर्ज शिपपुरी जुले के गावोनी गाउं में बच्चों के द्वारा बेरी की बेर तोणने को लेकर दो परिवारों की महिलाओं के बीच हुआ मुवाद देखते ही देखते खूनी संगर्ष में बदल गया इस दोरान एक पक्ष की दो महिलाओं और दो पुर्षों ने लाटी डंडे और फरसे से हमला कर एक ही परिवार के तीन लोगों की बहरे में से मार पिर कर दी जिसते तीनों लोग गंबी रूप से घायल हो गए जिनने उपचार के लिए जिलस्पतार शेपुरी में भरती कराए गया है वहीं घटना की रिपोर्ट थाने में दर्ष कराए गई जिसपर पुलस ने केस दर्ष कर विवेचना शुरू कर दी है जानकारी के मताबिक गजेंदर पुत्र बाबुगोर उम्र 30 वर्ष निवासी गागोनी के घर के पास बेरी का पेड लगा है इसी बेरी के पेड से पच्चों ने बेर तोड़ी इसी बात को लेकर पडोसन, कुसुम और धनवंदी से गजेंदर की पतनी करिती का विवाद होगा जहां गौर्ण काया एक फूल पर्ता जोगता है जाघ्ञा किस बात को लेकर हो गया जागडा विरीय आके पीछ विवाता है हमने तो जराई नहींती लेक डूसरे कोई जरा गया और उसके पीछे हो लड़ने जगरने आगी जबर करें दो बेर जडा गाया पिर उसके पीछे वो लड़ने आ गई है कौन उसकी बगवानलाद की घरवाली तो इसी बात पर बहू से जगड़ा करने रगी तो पापा बीच बिचारा करने गई तो पापा में लटिया दे दी फिर वो दूसरा उसका लड़का आया उसने फस्सा दे दिया तो ये गर्दन क नान पीचे तो डान के दिवाली को कि möj् Teachers अगया ये है कितने लोग अइमार पीट कि इस तेन है तो दो करनाम बटांगा बावलाल गोड मेरे पिता जी है मेरे पर छलगाए और एक लाटी किले किर्थ के शंपर मेरे याफ औ परदनी को बढ़िवां कृत वो कितने लोग ते मारपीट करने वाले चार लोग ते पांच पांचों के नाम बता दो भगवान लाल और उसका लड़का रामेट गोड़ और उसकी पत्नी धन्मंती और उसकी जठानी ती धन्मंती की कुसम गोड़ तो उन्होंने आके मारपीट की और मारपीट करके उपर भाग गए फाई आर दर्ज कराई एगी सीवर खाने से